शेमारू के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
आज अपनी आंखों पर पट्टी बांधकर मुझे यह पता चला कि तुम्हारी जिंदगी में कितना अंधेरा है।
मैं वाकई बड़ी खुदगर्ज और लालची हूँ।
ये झूठ है, ये गलत है अजय।
मुनीम जी, अजय की न कोई खबर, न कोई चिट्ठी, न कोई तार, कुछ समझ में नहीं आता।
मालकिन, अब तक तो उन्हें आ जाना चाहिए था मालकिन।
मेरा दिल बहुत बेचैन है। जब तक बच्चे आकर खुशी की खबर ना सुनाए, मेरे मन को शांति नहीं मिल सकती।
जगदम्बे रक्षा करें मालकिन, लेकिन अच्छी खबर होती तो कुंवर साहब जरूर तार भेजते। खबर नहीं आई है तो डर लगता है कि
आशा, माँ जी से मिलो। माँ, आशा बहुत थक गई है, मैं इसे ऊपर ले जाऊं। चलो आशा।
दूसरी बहू आएगी और जरूर आएगी। तो जब किसी दूसरी को आना ही है तो अपनी संध्या क्यों ना आए?
कैसी अनहोनी बात कर रहे हो भैया, अभी तो पहली बहू।
अरे पहली बहू को आए 7 बरस हो गए मगर गोद नहीं भरी, ऊपर से हो गई अंधी। मेरी भोली बहन, मैं कहता हूं अजय की माता जी इस तरह अपने वंश को डूबते नहीं देखेंगे। और जब किसी दूसरी को उस हवेली की मालकिन बनकर आना ही है तो अपनी संध्या क्यों ना मालकिन बने?
मैं जानती हूँ भैया, तुम संध्या की भले की सोच रहे हो, लेकिन कहाँ वो, कहाँ हम।
तो इससे क्या हुआ, हम लोग कोई नीच हैं? अरे हम लोग भी तो ठाकुर हैं। और फिर पहली बहू कौन लखपति के घर से ले आए थे?
नमस्ते मामा जी।
जीती रहो बेटी, चाय ले आई हो?
हाँ मामा जी।
मेरी चाय में जीती रहो बेटी, जीती रहो।
शक्कर वही एक चम्मच।
सच कहता हूँ लाजो, जब भी बिटिया को देखता हूँ मन बार बार यही कहता है कि इसे तो महलों की रानी बनना चाहिए।
अजय, अरे बेटा, अजय, अरे बेटा, लगा तो नहीं? और ये सब क्या है?
नहीं माँ,
ये पट्टी क्यों बांध रखी है?
ऐसे ही माँ, ऐसे ही। आशा रुक जाओ, रुक जाओ आशा, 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 आज अपनी आंखों पर पट्टी बांधकर मुझे यह पता चला कि तुम्हारी जिंदगी में कितना अंधेरा है, कितना अंधेरा है। आशा, अब मैं तुम्हें एक पल के लिए भी अकेला नहीं छोड़ूंगा, कभी नहीं छोड़ूंगा, कभी अकेला नहीं छोड़ूंगा तुम्हें। आओ आशा।
हार के तुम्हारे द्वार आई हूँ भगवान, तुम ही तो इस घर के रखवाले हो। इस घर को बचा लो प्रभु, इस घर को बचा लो। पहाड़ जैसी जिंदगी अजय को सीने से लगाए गुजार दी कि पुरखों का नाम चलाएगा, बहू ब्याह कर लाई कि वंश आगे बढ़ेगा। बरसों तुम्हारी चौखट पर सर पटका, पर तुम्हें दया नहीं आई प्रभु, तुम्हें दया नहीं आई। जीवन भर की तपस्या का यही फल दोगे भगवान इस विधवा को।
जगदम्बे, जगदम्बे, जगदम्बे तो दया करेंगी मालकिन, लेकिन वो भी उसी की सहायता करती हैं जो खुद अपनी सहायता करे।
मैं तो सब जतन करके हार गई हूँ मुनीम जी।
करने वाली तो जगदम्बे हैं मालकिन, पर मेरी राय तो ये है कि कुंवर साहब और बहू रानी को अलग कर देना चाहिए।
अलग? उससे क्या होगा मुनीम जी?
समय बड़ा बलवान होता है मालकिन, बाग उजड़ कर फिर हरे भरे हो जाते हैं। अगर जगदम्बे को इस घर का Chirag जलाना होगा तो कुंवर साहब की दूसरी शादी होते ही इस घर में रोशनी रोशनी हो जाएगी।
दूसरी शादी?
प्रभु के दरबार में खड़ा हूं मालकिन, अगर इसमें मेरा जरा भी स्वार्थ हो तो कल का दिन देखना नसीब न हो। अगर बहू रानी से दुश्मनी कर रहा हूं तो भगवान इसी समय मुझे उठा ले। ख्याल तो सिर्फ इस घर का है, इस वंश का है। दूसरी शादी के सिवा कोई रास्ता नहीं है मालकिन, कोई रास्ता नहीं। जगदम्बे।
कौन चंपा?
चाय बीबी जी
बनाओ। वो उठ गए? उन्होंने चाय पी है नहीं?
जी।
चंपा, सच सच बताओ, कैसे हैं वो? कल रात उनके बालों में उंगलियां फेरते हुए मुझे ऐसे लगा जैसे उनके बाल रूखे रूखे हैं। जाने कब से तेल भी नहीं डाला, कंघी भी नहीं की। कौन ख्याल करेगा उनका? उन्हें खुद को मेरी देखभाल से फुर्सत नहीं। हर वक्त मेरी ही खुशी देखते रहते हैं। मुझे हंसाने के लिए खुद हंसते रहते हैं। मगर चंपा, उनकी हंसी में कभी कभी दर्द की आवाज़ सुनाई देती है। मुझे अपने अंधेपन पर जरा भर भी दुख नहीं है। दुख है तो इस बात का कि मेरे कारण उनकी जिंदगी उदास हो गई। आप?
क्यों पकड़ ली ना तुम्हारी चोरी? बस यही सोचती रहती हो अकेले बैठे बैठे। पगली, मैं और उदास होऊंगा और वो भी तुम्हारे साथ रहकर। चलो चाय पियो, आओ लो।
लाजो, मैंने जो बीज बोया था बस उसका फल आया ही जाता है। मैं सिर्फ ये कहने के लिए आया हूं कि मैं यहां से जाकर अजय को किसी न किसी बहाने तुम्हारे यहां भेज दूंगा। आगे संभालना ये तुम्हारा काम है। मेरा मतलब है कि लड़का लड़की आपस में घुल मिल जाए बस। खैर जगदम्बे।
अजय,
आशा, क्या हुआ आशा? तुम तो कांप रही हो।
मेरी सिंदूर की डिबिया गिर गई।
ओ, कोई बात नहीं आशा, मैं तुम्हें सिंदूर लगा देता हूँ। लो।
ठाकुर साहब, माँ जी आपको बुला रही हैं।
अच्छा आता हूँ। माँ को मिलाओ। हाँ?
मालकिन, मैं कुछ कहना चाहता हूँ। कुंवर साहब आते ही होंगे, मैं तो बात करूंगा ही, लेकिन वो बहू रानी को छोड़कर शहर चले जाएं ये आप ही कर सकती हैं।
हाँ बेटा।
माँ, तुमने मुझे बुलवाया था,
हाँ, शहर से वकील साहब ने खबर भिजवाई है, वही पश्चिम वाली जमीन के मामले में।
कुंवर साहब, मामला कोर्ट में आ गया है, इसलिए दो एक दिन के लिए आपको जाना ही होगा।
लेकिन ये काम तो आप ही करते आए हैं, आप क्यों नहीं चले जाते?
मुझे बहुत मान देते हैं कुंवर साहब, लेकिन मामला कोर्ट का है तो वहां मालिक मालिक रहेगा सरकार और नौकर नौकर ही रहेगा।
ऐसे भी क्या बात है मुनीम जी, हमें आप पे पूरा विश्वास है, आप जो करेंगे ठीक करेंगे।
जगदम्बे जगदम्बे। कुंवर साहब, अगर मेरे जाने से काम होता तो मैं आपको कष्ट देता।
वो तो सही है, लेकिन आशा, मेरा मतलब है इन हालात में मेरा जाना ठीक नहीं।
तो ठीक है, तुम दोनों रहने दो, मैं चली जाती हूँ।
तुम कहाँ जाओगी माँ?
क्यों नहीं, जवान बेटे के होते हुए विधवा माँ अगर जिले के दफ्तर जा सकती है तो कचहरी भी जा सकती
ये तुम कैसी बातें कर रही हो माँ?
है। और नहीं तो क्या, आज कितने दिनों से तुम्हारी सूरत तक नहीं देखी। आशा को तुम्हारी जरूरत है, लेकिन इस घर को भी तुम्हारी जरूरत है, जमींदारी को भी तुम्हारी जरूरत है।
लेकिन तुम समझती क्यों नहीं माँ? आशा लाचार है, मजबूर है।
मजबूर है, अपाहिज है, इस घर में उसे देखने वाला तुम्हारे सिवा और कोई नहीं। यही ना, मैं जाऊंगी कचहरी। मुनीम जी तैयारी करवाओ।
मुनीम जी,
सरकार
माँ से कह दीजिए वो कचहरी नहीं जाएगी, मैं जाऊंगा।
जी तेरे कुंवर साहब। जगदम्बे जगदम्बे।
आप कल जा रहे हैं ना?
हाँ आशा, लेकिन तुम्हें छोड़ के जाने को जी नहीं चाहता। जब से तुम्हारी आंख, ये पहला मौका है मैं तुमसे अलग हो रहा हूं।
इसलिए तो चाहती हूँ कि आप जरूर जाएं, नहीं तो सारा दोष मेरे पर आ जाएगा।
आशा, दोष कैसा?
नौकर चाकर माँ जी सब यही सोचेंगे कि मैं सारा वक्त आपका पल्लू थामे बैठी रहती हूँ, मैंने ही आपको बिगाड़ दिया है।
<laughs> सच ही तो सोचेंगे वो, तो बाकी तुमने मुझे बिगाड़ दिया है।
आप भी मुझी को दोष देंगे?
और नहीं तो क्या, ये सारा कसूर तुम्हारा ही तो है।
मैंने क्या किया है ये तो बताइए।
आशा, तुमने मुझे इतना प्यार दिया है, इतना प्यार दिया है कि मेरी दुनिया में सिवाय तुम्हारे और कुछ नहीं रहा। कहीं जाने को जी नहीं चाहता, बस जी चाहता है तुम्हारे पास ही बैठा रहूं, तुम्हारी मीठी मीठी बातें सुनता रहूं, तुम्हें छोड़कर एक पल के लिए भी कहीं ना जाऊं। <laughs> इनके अलावा और भी तुम्हारे इतने कसूर हैं, अगर गिनवाऊं तो पूरी किताब बन जाए।
इसमें आपका भी तो कसूर है।
मेरा क्या कसूर है?
कसूर एक नहीं हजार है। एक मामूली गरीब घर की लड़की को झोंपड़ी से उठाकर महल की रानी बना देना।
<laughs>
मैं अंधी हो गई और आपके रास्ते का पत्थर बन गई, मगर मुझे उठाकर फूलों की तरह अपने सर पर रख लिया। हर रोज अपने हाथों से खाना खिलाना, मेरी पसंद की मुझे साड़ियां पहनाना, हर वक्त हर पल मेरी आंखें बने रहना, ये सब आपका कसूर नहीं तो और क्या है। मगर मैंने आपको क्या दिया?
आपकी पत्नी होते हुए भी मैंने आपको कुछ नहीं दिया, इस घर का Chirag रोशन नहीं कर सकी। फिर भी आपने कभी जाहिर नहीं किया कि आपके दिल में बच्चे की तड़प है। इन कसूरों की सजा तो मिलनी ही चाहिए आपको।
भगवान करे मैं हमेशा ये कसूर करता रहूं और तुम मुझे हमेशा ये सजा देती रहो। जन्म जन्म तक हम दोनों एक साथ रहें।
आप चले जाएंगे तो मैं आपका इंतजार करूंगी, पल पल गिनूंगी, घड़ी घड़ी का हिसाब रखूंगी, एक एक से आपकी बातें करूंगी।
आशा, ये हम जुदाई की बातें क्यों कर रहे हैं? ये तो मिलन की रात है आशा। मिलन की रात है ना?
आप बहुत अच्छे हैं।
सच, मैं बहुत अच्छा हूँ आशा, तुम्हें बहुत अच्छा लगता हूँ ना, तो तुम ऐसी बातें ना सोचा करो आशा। अच्छा आशा, अब मैं चलूं?
आपने सब कुछ रख लिया ना?
हाँ, सब कुछ रख लिया।
आपके रात के कपड़े,
वो भी रख लिए,
एक जोड़ी चप्पल,
वो भी रख ली,
शेविंग के लिए ब्लेड्स।
2 ब्लेड रख लिए, और उसके साथ साथ शीशा, कंघा, बालों की क्रीम, साबुन, तौलिया सब रख लिए। आशा, तुम मेरे बारे में चिंता ना किया करो।
आपकी चिंता ना करूं फिर काहे की चिंता करूंगी।
अच्छा मैं चलूं? Bye bye.
सुनिए।
Asha, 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 तुम उदास तो नहीं होगी?
नहीं।
जरा मुस्कुराओ तो। हाँ, बस ऐसे ही रहना। हाँ, जब तक मैं ना आ जाऊं ऐसे ही रहना, प्रॉमिस। वाह वाह मौसी, बरसों के बाद यहां आया हूं, लेकिन चाय बिल्कुल वैसी की वैसी, उतनी मजेदार। लगता है समय बीता ही नहीं।
वाह जी वाह, काम किसी का और इनाम किसी को। ये चाय तुम्हारी मौसी ने नहीं, मौसी की बेटी ने बनाई है।
ओह आई सी। मौसी, संध्या बड़ी तेज हो गई है।
तुम्हें देखकर ही ज्यादा बोल रही है बेटा, हम तो दिनों तक इसकी आवाज ही नहीं सुनते। संध्या, जा बेटा अजय को कमरे में ले जा, जरा मुँह हाथ धो ले, आराम कर ले।
उठे माशा।
जी चलिए।
संध्या, हे संध्या, बोलो ना संध्या।
बोलो ना संध्या। अच्छा जी, 4 दिन से आंखें सूरज देखने को तरस गई और उल्टा हम ही से रूठ गई। नाराज तो हमें होना चाहिए।
मैं मर गई। अजय, अजय यहाँ ना, तू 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 ना।
बात
अजय देखो देखो, माँ ना तुम्हें कॉफी के लिए नीचे बुला रही है।
मगर कॉफी तो तुम्हारे हाथ में है।
हाथ में है।
हाँ,
लेकिन इसमें शक्कर नहीं है।
शक्कर नहीं है?
हाँ हाँ
जरा देखूं तो। शक्कर तो है।
शक्कर है, कमाल है, शक्कर भी है, लेकिन तुम जाओ ना।
हाँ देखो संध्या, मैं तो चला जाऊं, लेकिन वो जो खिड़की में है ना, वो नहीं जाना चाहता।
खिड़की में?
हाँ।
खिड़की में तो कोई नहीं है।
कोई नहीं है। वाह, घड़ी देखिए सरकार, उस दिन रात को 9 ही नहीं बजेंगे जिस दिन प्रशांत का साथ इस चौखट पे नहीं होगा।
खिड़की में तो कोई नहीं है। संध्या,
अब बोलो ना, जल्दी बोलो ना।
तुम्हें वो पसंद है? पसंद है ना? अच्छा है वो, वेरी गुड। अब मैं मौसी के साथ जाकर कॉफी पीता हूँ। ओके?
कौन?
मैं हूं, बैठी रहो। अजय के बिना घर सुना सुना लगता है ना?
घर का कोई भी आदमी बाहर चला जाए तो ऐसे ही लगता है।
घर में कोई बाल बच्चा हो तो ऐसा नहीं लगता।
भगवान को मुझ पर दया नहीं आई।
भगवान को नहीं आई, क्या तुम्हें भी नहीं आई?
मुझे किस पर?
हम पर, इस घर पर।
मेरे बस में क्या है? एक अंधी लाचार औरत कर ही क्या सकती है?
तुम अंधी जरूर हो, लेकिन मैं तुम्हें एक ऐसी तस्वीर दिखाती हूं जो तुम्हें भी साफ साफ नजर आएगी। उस तस्वीर के दो पहलू, एक तुम और एक मेरा बेटा। पहले अपने आप को देखो, तुम क्या हो? एक अंधी, बांझ, खुदगर्ज औरत जिसने अपने स्वार्थ के लिए मेरे बेटे की जिंदगी बर्बाद कर दी। 7 साल शादी को हो गए, घर में एक बच्चा नहीं।
पति की सेवा करना पत्नी का धर्म है, मगर तुम सेवा करवाती हो। घर बिगड़ता है बिगड़ जाए, खानदान मिटता है मिट जाए, पति का सुख चैन लुटता है लुट जाए, और तुम कहती हो अंधी हूं, लाचार हूं, कर ही क्या सकती हूं। अब इस तस्वीर का दूसरा पहलू देखो। मेरा बेटा जिसने सब कुछ छोड़ दिया है, किसी चीज की होश नहीं, सिर्फ तुम्हारा साया बनकर रह गया। न किसी काम की लगन, न कहीं आने जाने से मतलब, दिन रात तुम्हारे पास बैठा रहता है। उसका प्यार एक त्याग है, बलिदान है। अपनी आंखों पर पट्टी बांध कर देखता था कि अंधों को क्या तकलीफ होती। अंधी, अंधी तुम जरूर हो, लेकिन अकल की अंधी नहीं। तुम जानती हो कि मकान, जायदाद, रुपया, पैसा बहुत कुछ है, और मेरे मरने के बाद ये सब कुछ तुम्हारे पास आने वाला है।
माँ जी,
इसीलिए मेरी दौलत पर सांप बनकर बैठ गई।
माँ जी, बस कीजिए, बस कीजिए। मैं वाकई बड़ी खुदगर्ज और लालची हूँ। कभी एक मिनट के लिए नहीं सोचा कि एक अंधी और बांझ औरत किसी को क्या दे सकती है। मुझे कोई हक नहीं है जिंदगी भर उन पर बोझ बनी रहूं, इस खानदान का नाम मिटा दूं, इस घर का Chirag बुझा दूं। सच कहती हूँ, मुझे मकान, जायदाद, रुपया, पैसा कुछ नहीं चाहिए। बस इतना चाहती थी उनकी और आपकी जूतियों में पड़ी रहती। मगर अब मैं यहाँ नहीं रहूंगी, मैं यहाँ से हमेशा के लिए चली जाऊंगी। मैं आंखों की अंधी नहीं, अकल की अंधी भी हूँ। मुझे माफ कर दो, मैं चली जाऊंगी, मैं चली जाऊंगी।
सुनती हो?
क्या हुआ, क्यों गला फाड़ रहे हो?
ओहो, मेरा बोलना भी तुम्हें गला फाड़ना लग रहा है। मेरा चश्मा कहाँ है?
चश्मा?
हाँ, चश्मा आंखों पर लगाने वाला आला, वो गोल गोल शीशों वाला जिसके बगैर ना मैं पढ़ सकता हूँ ना मरीजों को देख सकता हूँ।
क्या मैं चश्मा भी नहीं समझती? मैं कोई जाहिल गंवार नहीं। मेरा बाप भी चुंगी में बाबू था। तुम्हारे घर आकर मट्टी खराब हो गई है। कोई बाल बच्चा होता तो उसी से जी बहला लेती।
अरे बाल बच्चा मैंने देना है क्या? बच्चा देने वाला ऊपर वाला, उससे कहो मेरा चश्मा ढूंढो।
ये क्या है?
ओहो, मैं भी तेरी तरह पागल हो गया हूँ। बगल में लड़का और शहर में ढिंढोरा, कमाल है। आशा, आशा बेटी तू, अरे आओ बेटी आओ, अरे आओ बेटा, रुक क्यों गई हो? आओ आओ, इधर इधर।
भैया।
हाँ बेटा, आशा, क्या बात है बेटे, तू ठीक तो है ना?
मेरी आंखें चली गई हैं।
और अभी तक किसी ने मुझे खबर नहीं दी, 2 पैसे का खाते लिख देते बेटे।
मैंने ही रोक दिया था, सोचा मैं ठीक हो जाऊंगी, लेकिन अब
तू ठीक हो जाएगी मेरे बच्चे, ठीक हो जाएगी। तेरा भाई तुझे ठीक करेगा, भले मुझे अपनी आंखें न देनी पड़े। रोनी।
गिरनार जी एंड कंपनी 17,500 रुपए।
आ गए बेटा?
हाँ माँ, पाए लागू।
जुग जुग जियो, अच्छे तो रहे, काम हो गया?
हाँ माँ, काम बिल्कुल ठीक हो गया माँ।
जगदम्बे जगदम्बे, कुंवर साहब जाए और काम न हो मालकिन।
अच्छा माँ, अब मैं ऊपर जाता हूँ, आशा मेरा इंतजार कर रही होगी।
बेटा आशा ऊपर नहीं है,
नहीं है?
वो तो तुम्हारे जाने के तीसरे ही रोज अपने भाई के घर चली गई।
अजीब बात है, मेरे जाने तक तो उसका कोई इरादा नहीं था, ये अचानक कैसे चली गई?
उसके जी की मैं क्या जानूं बेटा, कहने लगी जी नहीं लगता।
ओह समझा, मेरे बगैर यहाँ उदास हो गई होगी। माँ मैं कल सुबह ही उसे जाके ले आऊंगा। हाँ
शांति, आशा ने कोई बात की?
तुम भाई बहन जिस दिन मुझसे बात करोगे दुनिया का दस्तूर ही बदल जाएगा।
जब देखो जबान पर कटार लिए बैठी रहती हो। मैं ये जानना चाहता हूँ कि आशा और उसकी सास 1 घंटे से ऊपर क्या कर रहे हैं। आशा ने कुछ तो बताया होगा।
वो आएगी तो खुद पूछ लेना।
मुझे तो आशा के ससुराल वालों की नीयत अच्छी नहीं लग रही, ना जाने ऊपर 1 घंटे से क्या खिचड़ी पक रही है।
मैं आपको वचन देकर आई थी, आपके बेटी की जिंदगी से निकल जाऊंगी, उनके रास्ते में रुकावट नहीं बनूंगी। मेरी बात का विश्वास नहीं आया था आपको?
नहीं, ये बात नहीं। अजय कल तुम्हें खुद लेने के लिए आने वाला है। मैं जानती हूँ आशा, वो तुम्हें बहुत प्यार करता है। उसके आने से कहीं तुम्हारा मन न बदल जाए, ये बात जतलाने आई थी।
नहीं, ऐसा नहीं होगा। मेरा उनके रास्ते से हट जाना ही ठीक है। इस बात का मुझे यकीन हो गया है। इसी में उनकी खुशी है। मैं ये खुशी बर्बाद नहीं करूंगी।
जीती रहो बेटी, जीती रहो। अच्छा, अब मैं चलती।
आशा।
कौन भैया?
हाँ मैं। इतनी देर क्या बातें होती रही बेटे?
वो मुझे लेने आई थी, मैंने कह दिया नहीं जाऊंगी। मेरी बात का यकीन नहीं आता।
नहीं।
भाभी कहाँ है?
रसोई में।
एक बात पूछूं भैया,
पूछो बेटे।
मैं तुम्हारे पर बोझ तो नहीं हूँ?
पगली, मैंने तुम्हें गोद खिलाया है, अपनी औलाद की तरह पाला है, कि तुम मुझ पे बोझ कैसे हो सकती है? आशा, अगर मुझे कभी भगवान मिले और ये पूछे कि बता तेरी तमन्ना क्या है, तो मैं उनसे यही कहूंगा कि मुझे जितने जन्म भी मिले आशा को मेरी छोटी बहन बनाकर ही भेजने।
भैया, तुम्हारे पास मुझे माँ का प्यार मिल जाता है।
हाँ बेटे,
भैया, आज मैं तुम्हें एक बात बताना चाहती हूँ।
बताओ बेटे।
मैं उस घर से खुद चली आई हूँ।
क्यों?
उन्हें बच्चा चाहिए था, खानदान का नाम जिंदा रखने वाला, उनके वंश को आगे चलाने वाला। मैं उनकी तमन्ना पूरी नहीं कर सकी। बाहर गए हुए थे, मैं उन्हें बिना कहे चली आई। कल वो यहाँ आ रहे हैं मुझे लेने के लिए। वो मुझसे बहुत प्यार करते हैं भैया, बहुत प्यार करते हैं, मगर मैं उनकी खुशियां बर्बाद नहीं करना चाहती, रास्ते से हट जाना चाहती हूँ। भैया, इस काम में मेरा हाथ बटाएंगे ना? हाँ कहो भैया, हाँ कहो।
हाँ बेटे, अगर तेरी खुशी इसमें है तो ठीक है।
भैया,
हाँ बेटा, चल आप तो पूछ।
कल वो तुझे लेने आएंगे और तुम्हें उनको वापस भेजना होगा, हमेशा के लिए। तुम कैसे करोगी? कैसे कैसे?
आशा, आशा, क्या ये सच है कि तुम मेरे साथ अपने घर नहीं जाना चाहती हो?
हाँ,
क्यों आशा?
माँ ने कुछ कह दिया क्या? मैं जानता हूं आशा, तुम अपने वचन की बड़ी पक्की हो, माँ के खिलाफ कभी कुछ ना कहोगी। लेकिन आशा, वो वचन तो मैंने ही तुमसे दिया था, आज मैं ही तुमसे पूछ रहा हूं, क्या बात है आशा?
बात सिर्फ इतनी है, एक घर में एक ही औरत रह सकती है, और उस घर में मैं रहूंगी या आपकी माँ।
आशा, आशा, ये तुम कह रही हो आशा? तुम? ठीक है आशा, ठीक है। अगर तुम अपने घर से दूर खुश रह सकती हो आशा, तो जरूर रहो, जरूर रहो। लेकिन एक बात याद रखना आशा, वो घर हमेशा हमेशा तुम्हारा इंतजार करता रहेगा।
अजय,
आशा, आशा,
ये सब झूठ है, ये सब झूठ है।
आशा।
मुझे अपने साथ ले चलो, मुझे अपने साथ ले चलो अजय। मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकती, नहीं रह सकती।
डॉक्टर साहब, ओ सारा साहब, इस घर में कोई है या नहीं?
शरीफ लोग जब किसी के घर आते हैं तो पहले दरवाजे पर दस्तक देते हैं और फिर इजाजत लेकर अंदर कदम रखते हैं।
<laughs> लगता है आज कोई मरीज नहीं आया।
मरीज तो नहीं, लेकिन अभी अभी एक बदतमीज आया।
ओहो, बड़े बिगड़े हुए तेवर हैं। भाभी से खटपट हो गई क्या?
तमीज से बात करो मिस्टर।
क्या बात है डॉक्टर साहब, आपको गलतफहमी हुई है।
गलत फहमी तो मुझे उस वक्त हुई थी जिस दिन मैंने तुम्हें शरीफ समझ लिया था।
क्या मतलब?
मतलब मेरा तो साफ है, तुम अपना मतलब बताओ, यहां से चलते बनो।
डॉक्टर साहब, मैं तो अपनी आशा को यहां से लेने आया हूं।
आशा तुम्हारे साथ नहीं जाएगी,
क्यों?
इसलिए कि वो पांव की जूती नहीं है, जब चाहा पहन लिया, जब चाहा उतार कर फेंक दिया।
डॉक्टर साहब, ये आप क्या कह रहे हैं? मैं और आशा को पांव की जूती समझूं? मैंने तो हमेशा उसे अपनी पलकों पर बिठाया है।
ये सब बकवास है, पहले उस बुढ़िया से पूछो।
बुढ़िया? कौन बुढ़िया?
तुम्हारी मां और कौन?
डॉक्टर साहब, आप मेरे बारे में जो चाहें कह सकते हैं, खबरदार जो मेरी मां के बारे में एक लफ्ज भी कहा था।
और आप लोग जो चाहे कर सकते हैं, आप लोग जो चाहे कह सकते हैं, ये कंधी और लाचार को घर से धक्के मारकर बाहर निकाल सकते हैं, सिर्फ इसलिए कि हम गरीब हैं। ठाकुर साहब, अगर आप लोगों को अपनी दौलत का नशा है तो हम गरीबों को भी अपनी इज्जत का नशा है। चले जाइए यहां से, आशा उस घर में वापस नहीं जाएगी।
मैं ये सब कुछ आशा की जबान से सुनना चाहता हूं।
नहीं, आशा से तुम नहीं मिल सकते।
क्यों नहीं मिल सकता? आशा मेरी बीवी है।
बीवी है नहीं थी, वो सिर्फ मेरी बहन है।
कुछ भी हो, मैं आशा से मिले बगैर नहीं जाऊंगा।
मिस्टर रुक जाओ, मुझे बदतमीजी पर मजबूर ना करो। तुम तो आंखों वाले हो, रास्ता तुम्हें साफ नजर आ गया होगा। मेरी बहन तो अंधी है, चार ठोकरें खाकर ही यहां पहुंची होगी। चले जाओ यहां से, मैं कहता हूं चले जाओ, निकल जाओ यहां से।
अकल बेच खाई है क्या? जवाई बाबू से ऐसा बर्ताव करते हो?
तुम चुप रहो जी।
तुम लाख डांटते रहो, मगर मैं चुप नहीं रहूंगी, नहीं रहूंगी, नहीं रहूंगी। आशा हमारी बेटी है, जिंदगी भर हमारे पलकों पर रह सकती है, मगर प्यार देने के बाद पति का घर ही उसका घर है, उसका जीवन मरण उसी चौखट पर है। चलिए अजय बाबू, आशा ऊपर है।
शांति।
मर गई शांति। तुम बहन के दुश्मन हो गए हो तो मैं भी हो जाऊं क्या? चलिए अजय बाबू, चलिए। आशा अभी तो इधर ही थी। आशा की साड़ी। आशा,
आशा,
डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब,
आशा, कुंवर साहब, ये रही आपकी आशा, ले जाइए इसे, अपने घर ले जाइए। मेरी आशा ससुराल जाएगी, मेरी बच्ची ससुराल जाएगी। आशा चली गई कुंवर साहब, आशा चली गई। जिसे मैंने बच्ची की तरह पाला, जिसे देख देख कर मैं जीता रहा, जिसने हमेशा अपने भाई की गरीबी पर पर्दे डाले, आज वो रूठ कर चली गई। और रूठी भी ऐसी कुंवर साहब कि जाते जाते अपने गरीब भाई को उसकी साड़ी भी वापस कर गई। जाइए ठाकुर साहब, जाइए अपने महलों में जाइए, फिर से सेहरे बांधिए, फिर से शहनाइयां बजवाइए। आपको तो सैकड़ों बीवियां मिल जाएंगी, मगर मुझे मेरी बहन कभी नहीं मिलेगी, कभी नहीं मिलेगी। जाइए जाइए कुंवर साहब, अब यहाँ क्या रखा है, यहाँ क्या रखा है कुंवर साहब, जाइए।
डॉक्टर साहब, मैं कहाँ जाऊं डॉक्टर साहब? अब मेरी दुनिया में भी क्या रखा है?
ना जाने रात को आपकी माँ ने मेरी बच्ची से क्या कहा, क्या कहा मेरी बच्ची से, मेरी बच्ची से क्या कहा कुंवर साहब।
ये सब क्या है? तुम बहू को लाने गए थे ना?
कहाँ है वो? बहू कहाँ है?
लाश नहीं मिली, ये साड़ी लाया हूं ताकि तुम्हें यकीन हो जाए आशा मर गई है।
आशा मर गई? ये सब कैसे हो गया बेटी?
आशा की मौत की खबर सुनकर तुम हैरान हो रही हो। तुम जिसने अपनी जबान से उसे मौत का हुक्म सुनाया।
ये झूठ है, ये गलत है अजय।
तो सिर्फ इतना बता दो, तुम रात वहां क्या करने गई थी? क्या कहा था तुमने मेरी आशा को? क्या कहा था तुमने? क्या कहा था तुमने मेरी आशा को?
अजय, अजय मेरे बेटे,
मुझे बेटा ना कहो। मेरे लिए मेरी आशा मर चुकी है, तुम्हारे लिए तुम्हारा बेटा।
अजय, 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 तुम माँ को अकेले छोड़कर नहीं जा सकते।
माँ, जिस तरह मेरी दुनिया उजड़ गई है, इस तरह तुम्हारी हवेली भी उजड़ जाएगी और तुम अकेली सुनसान हवेली में चीखोगी, चिल्लाओगी, लेकिन कभी कोई आवाज नहीं आएगी, कभी नहीं।
मैं कहाँ हूँ? मैं कहाँ हूँ?
तुम हमारे घर में हो बिटिया, हम ही तुम्हारा कपड़ा बदल कर अपनी धोती पहना दिया।
तुम कौन हो?
हाय राम, तुमका दिखाई नहीं देता?
लेकिन तुम कौन हो?
डरो नहीं बिटिया, हम अंगनवा धोबी, आई हमार जनाना मलिनिया है। तुम गंगा जी में बह गई, भगवान हाथ दिया और हम अपने घर ले आए।
ओह, तो मेरी किस्मत में मौत भी नहीं है। तुम लोगों ने मुझे क्यों बचाया, क्यों बचाया?
ऐसा ना कहो बिटिया, दुख से हार कर कोई अपना जीवन हारे है। तुम अपना पता बताई दे, हम तुमका पहुंचाई दे।
नहीं नहीं, मेरा कोई घर नहीं, मेरा कोई नहीं, मेरा कोई नहीं, कोई नहीं।
डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब,
माँ जी, आप लोग बहुत खुश नसीब हैं, भगवान ने बड़ी दया की है आप पर।
सच कहिए डॉक्टर साहब, मेरे अजय को कोई खतरा तो नहीं है?
नहीं नहीं, अजय बाबू का कोई खतरा नहीं है, मगर कुछ दिनों के लिए उन्हें यहीं रहना होगा।
होश में तो आ गया है ना?
बिल्कुल।
मैं उससे मिल सकती हूँ? एक मिनट के लिए डॉक्टर साहब, सिर्फ एक मिनट के लिए।
मिल लीजिए, मगर ज्यादा डिस्टर्ब ना कीजिएगा।
अजय, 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 मेरी तरफ देखो बेटा, क्या अपनी माँ से बात नहीं करोगे? अजय,
प्लीज प्लीज, आप पेशेंट को डिस्टर्ब नहीं कर सकते। चलो चलिए।
अजय।
भाभी, कल्पना,
कितने दिनों के बाद देखा तुम्हें।
आज राखी है ना? सोचा आशा तो भैया को कोई राखी ना बांधेगा क्या?
वो भी सुबह से यूं ही बैठे हैं, ना रोटी ना पानी। बार बार एक ही बात कहते हैं, मेरी आशा राखी लेकर आएगी, मेरी आशा।
भैया,
आशा,
मैं कल्पना हूँ, कल्पना।
जीती रहो बेटी, भगवान तुम्हें सुखी रखे। मैं सिवाय आशीर्वाद के तुम्हें कुछ नहीं दूंगा। शांति, कल्पना से कह दो कि मैं आज से किसी बहन को राखी के दिन साड़ी नहीं दूंगा, साड़ी नहीं दूंगा, साड़ी नहीं दूंगा।
सोची से थाने में रपट लिखाए जाइए, पर मन कहा था कोनो घर की इज्जत है, बदनामी हो जाइए। समय आप अपने आप कह दे है।
हमका तो कोनो बड़े घर की दिक्कत है, उनके हाथ में अंगूठी है ना, हीरे की है, हीरे की।
अब बड़े घर की होए चाहे छोटे घर की, सुख और दुख तो सभी के साथ रहता है।
ये धोती जोड़े और कंबल सब गिन लिए गए हैं ना? जी सरकार। बराबर है? जी। जय जय। कुंवर साहब, आप अच्छे होकर आ गए, इस हवेली को नया जीवन मिल गया। कुंवर साहब, लाख लाख धन्यवाद है जगदम्बे को। मातेश्वरी। कुंवर साहब, ये धोती जोड़े और कंबल ब्राह्मणों और भिखारियों में बांटने के लिए मंगाए गए हैं। आप जरा इन्हें हाथ लगा दें, बस काम शुरू कर दिया जाए।
जिन्हें मेरे बच जाने की खुशी है उन्हीं के हाथ लगवा दो, मुझे कोई खुशी नहीं।
कुंवर साहब,
मुनीम जी,
मालकिन,
अजय का मन मेरी तरफ से साफ न हुआ तो मेरा जीना मुश्किल हो जाएगा।
आप चिंता न कीजिए मालकिन, समय बड़ा बलवान है, कौन नहीं भूला और कौन नहीं भूलेगा। आप मेरी मानिए तो थोड़े दिनों के लिए संध्या और उनकी माताजी को यहीं बुलवा लीजिए, बात बनते देर नहीं लगेगी।
मगर मुनीम जी,
आप चिट्ठी तो भिजवा दीजिए, जगदम्बे सब अच्छा करेंगे।
हम पूछत है आज घाट पर न जाइयो का, यहाँ बैठे गुड़गुड़ करियो तो खाई हो का।
अरे घाट पर जाए की सोच रहे हैं, पर का करी, बिटिया की चिंता खाए जात है। इतने दिन हुए गवा वैदराज की दवा खात, लेकिन कोनो फायदा नहीं भवा। भूख तो बिल्कुल नहीं लगत है, और जोर जबरदस्ती करके कुछ खाए लेत है तो उगल देत है।
इतनी उम्र हो गई पर रहे बैल के बैल। अरे बचिया के ताऊ, बिटिया के कोनो बीमारी ना आए, उसके दिन चढ़े हैं दिन।
दिन
समझ पर पत्थर पड़े हैं का? बिटिया माँ बनने वाली है, माँ।
माँ? अरे सच मलिनिया सच। <laughs> जय हो गंगा मैया जय हो। बिटिया पहले भेज दी, अब तो हम नाना बने वाले हैं। <laughs>
क्या कहा? माँ, मैं माँ बनूंगी। बच्चा, उनका बच्चा, उस घर का Chirag.
संध्या, तुम्हारी माँ ने और मैंने बचपन में गुड़ियों का ब्याह रचाया था।
आप दोनों ने? अरे अजय आ गए। अजय
संध्या, तुम कब आई?
वाह जी वाह, जैसे मालूम ही नहीं हम कब आए। आओ ना, माँ से नहीं मिलोगे?
मौसी को माँ से बातें करने दो, तुम आओ मेरे साथ।
अरे
आओ संध्या।
कितनी अच्छी तस्वीर है तुम्हारी।
ओ हाँ।
अजय, कहना तो बहुत कुछ चाहती हूँ पर कहना नहीं आता। बस यूं समझ लो कि तुम्हारे दुख में मैं भी शरीक हूँ।
संध्या, ये तो दुनिया है, अपने अपने हिस्से का सुख दुख सभी को मिलता है। खैर, तुम कोई अच्छी सी बात सुनाओ।
मैं क्या सुनाऊं?
ये बताओ कि वो महाशय अभी तक खिड़की के बाहर ही लटके हुए हैं या उन्हें दरवाजा मिला है?
कौन?
अरे वही जिनके ना आने से रात के 9 नहीं बजते।
धन्य हो प्रभु, आज एक जमाने के बाद इस घर में हंसी की आवाज सुनाई दी।
गायत्री, तुम चाहो तो ये हंसी हमेशा इस घर में रह सकती है। संध्या को अपने चरणों में जगह दे दो, बहू बना लो उसे।
लाजवंती, तुमने तो मेरे मन की बात कह दी। भगवान।
जगदम्बे, जगदम्बे।
मौसी।
हाँ,
एक बात पूछूं?
नहीं, एक का दो ही पूछो।
मुझे डर लगता है कहीं बच्चा मेरी तरह अंधा हुआ तो।
छी, तुम तो बौराई गई हो। ये का कोई छूत की बीमारी है जो बच्चे को लग जाएगी? अरे हमार लल्ला तो चंदा की तरह सुंदर हुई है और आंखें हुई हैं ये बड़ी बड़ी। बिटिया, घर की ना सही, बच्चे के बाप की याद तो आती ही होगी।
मौसी।
बिटिया, अब तो पता ठिकाना बता दो।
मौसी, मैंने तुम लोगों से बहुत कुछ पाया है, बस एक भीख और मांगती हूँ, मुझसे उनका नाम न पूछा करो, न पूछा करो मौसी।
आग लगे हमरे मुंह में जो आज के बाद पूछूं। नहीं पूछब बिटिया, अब कभी नहीं पूछब।
ये हार मुझे मौसी ने दिया है।
हाँ बेटी, ये हार इनके खानदान का बड़ा पुराना हार है। इस घर की हर नई बहू को पहनाया जाता है।
बहू?
हाँ बेटी, मौसी तुझे बहू बना रही है।
ये तुम क्या कह रही हो माँ? ये नहीं हो सकता, ये कभी नहीं हो सकता।
आहिस्ता बोल, इन लोगों के सामने मुझे बेइज्जत करवाएगी। इतने बड़े घर की बहू बना रही हूँ तुझे, और क्या चाहिए?
मुझे सिर्फ इतना बता दो माँ, क्या अजय को इस बात का पता है?
पता क्यों नहीं, उसकी शादी की बात और उसकी मर्जी के बगैर होगी।
आओ संध्या।
मेरा नाम तुम्हारी जबान से गाली की तरह लगता है। मैंने तुम्हें क्या समझा था और तुम क्या निकले।
बात क्या है संध्या?
बात भी मालूम नहीं। अगर आशा के मरते ही दूसरी शादी का ख्वाब रचना था तो उस गरीब की मोहब्बत का स्वांग ही क्यों भरते रहे?
ये तुम क्या कह रही हो संध्या?
मेरे और प्रशांत के बारे में सब कुछ जानते हुए तुम मुझसे शादी करना चाहते हो? तुम मुझसे शादी करना चाहते हो? शर्म आनी चाहिए, शर्म आनी चाहिए तुम्हें। मुझे अपने घर ले चलो माँ, अभी इसी वक्त।
मगर संध्या बेटी,
मेरा दम घुटता है इस घर में, समझी? मैं जा रही हूँ।
माँ, क्या ये सच है?
हाँ बेटा, मैं तुमसे बात करने ही वाली थी। दरअसल तुम्हारी मौसी और संध्या यही थी। अचानक तुम्हारी शादी की बात निकल पड़ी और पक्की भी हो गई।
एक बात अच्छी तरह समझ लो माँ, अब इस घर में बहू कभी नहीं आएगी।
नहीं नहीं, ऐसा न कहो बेटा, मैं जानती हूँ दूसरी शादी का ख्याल तुम्हारे दिल से बहुत दूर है, फिर भी मैं जिद करती हूँ तो अपने लिए नहीं, तुम्हारे लिए भी नहीं, सिर्फ इस घर के लिए, इस खानदान के Chirag के लिए।
तुम कौन से Chirag की बात कर रही हो माँ? वो Chirag तो कब कब बुझ गया। आशा की मौत के साथ ये खानदान हमेशा के लिए खत्म हो गया।
नहीं, कभी नहीं। एक मरी हुई बीवी की याद हमारा नामो निशान नहीं मिटा सकती।
तुम शादी करोगे और जरूर करोगे। तुम जिद्दी हो तो मैं भी तुम्हारी मां हूं। मैं तुम्हारे मरे हुए बाप की सौगंध खा के कहती हूं, आज से मैं अन्न और जल का मुंह नहीं देखूंगी।
माँ, माँ, दरवाजा खोलो माँ। ये तुम क्या कर रही हो माँ?
अब ये दरवाजा उस रोज खुलेगा जब तुम शादी के लिए तैयार हो जाओगे, या फिर उस रोज जब तुम मेरी लाश उठाने आओगे।
कहाँ जा रही हो?
कमला से मिलने जा रही हूँ।
मैंने तुम्हें एक बार नहीं 100 बार कह दिया है कि अब तुम किसी की मंगेतर हो, अब तुम घर से बाहर कदम नहीं रख सकती।
तुम मुझे इस तरह कैद नहीं कर सकती। मैं जाऊंगी और जरूर जाऊंगी।
तुम नहीं जाओगी, समझी?
माँ, दरवाजा खोलो माँ, मैं तुम्हारे लिए खाना लाया हूँ। जिद छोड़ो माँ, दरवाजा खोलो, थोड़ा सा खाना खा लो माँ।
कुंवर साहब खाना।
ले जाओ, ले जाओ।
प्रशांत, मैं वापस जाना नहीं चाहती हूँ। प्रशांत, मुझे ले चलो, कहीं भी ले चलो, मुझे अपने सीने में छुपा दो प्रशांत, मुझे अपने सीने में छुपा दो।
ओह संध्या, मैंने तुमसे मोहब्बत की है संध्या, मोहब्बत ही नहीं पूजा की है तुम्हारी। मैं खुद मिट जाऊंगा लेकिन तुम्हारे नाम को मिट्टी में नहीं मिलने दूंगा।
कुंवर साहब, शास्त्रों में लिखा है कि मातृ हत्या से बढ़कर दूसरा पाप नहीं है। आज 4 दिन हो गए हैं, मालकिन की हालत बराबर बिगड़ती जा रही है।
आपको हवेली के कारोबार के लिए रखा गया है, आप वो देखिए।
मैं अपनी औकात जानता हूं सरकार, मगर
आप जा सकते हैं।
जाता हूं।
ठाकुर साहब, माँ जी तो मेरे लिए भी दरवाजा खोलने को तैयार नहीं। ब्लड प्रेशर की तकलीफ तो उन्हें पहले ही से है। मुझे तो डर लगता है ठाकुर साहब। इस घर से मेरा नाता इतना पुराना है ठाकुर साहब कि आपसे साफ साफ कह देना मैं अपना हक समझता हूं। आप कुछ भी कीजिए, माँ जी को व्रत तोड़ना ही होगा, वरना अगले 12 घंटों में कुछ भी हो सकता है और फिर उनको बचाना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन होगा।
Thank you doctor.
माँ, दरवाजा खोलो माँ। तुम्हारी बात रहेगी माँ। मैं हारा, तुम जीत गई। दरवाजा खोलो माँ। माँ, माँ, मैं तुम्हें वचन देता हूं, संध्या की शादी होगी और जरूर होगी।
अरे मलिनिया बोल का हुआ? अरे जल्दी बोल, का भवा बोल।
हमारे मुंह का टुकु टुकु देखा था, जा हलवाई से मोतीचूर का लड्डू ले आओ।
मोतीचूर का लड्डू? अरे तब तो बेटवा बा, बोल जल्दी बोल ना।
हाँ हाँ बेटवा।
अरे जय हो गंगा मैया, जय हो जय हो जय हो गंगा मैया।
ये और देखिए, ये राजस्थान की खास चीज है।
बस बस, ये 6 सेट काफी है।
मेरे कहने से और रख लीजिए। कुंवर साहब के यहाँ जब पहला बच्चा होगा ना, तब दीजिएगा बहू को।
तुम्हारे मुंह में घी शक्कर लो।
अरे बिटिया, क्या करत हो?
मौसी, यूं ही मन में आया इसकी आंखों को छू कर देखूं।
हाँ हाँ, तुमका छू कर पता चल जाता है, और हम आंखन वालों जोन कहता है सब झूठ है, है ना?
ठीक है मलिनिया, न बिटिया सच कहा था न सच सुनत है।
आप ऐसा क्यों कहते हैं?
काहे न कही, बच्चा के मुंह देख के दुनिया के मन खिल जात है, और एक हम है बच्चा का मुंह देख के मन रोवत है। सूरत राजकुमार जैसे, भाग भिखारी का, न जाने कौने वंश का Chirag हुई है जो महतारी के जिद के कारण एक गरीब धोबी की कुटिया में पल रहा है।
ऐसा न कहो, ऐसा न कहो।
देखो बिटिया, मन जरिए तो जबान जरूर बोली है। जयका मखमल के बिछौना हुए का चाहत रहा, वो चटाई पर सोवत है। जयका सोने के पलने में झूले का चाहत रहा, वो मैले कपड़े में झूल रहा है।
बाबा,
कुछ तो सोचो बिटिया, जब ही बड़ा हुई है, चले फिरे लगी है, का खाइए सूखी रोटी, का पहनी है लोगन के बच्चन के उतारे कपड़े हैं? और जब बच्चे ऐसे के बाप का नाम पूछी है तो का कही है? महतारी बाप का नाम बतावे से इनकार करत है तो दुनिया का कही है? दुनिया यही कही है ना कि ऐसा कोनो बाप नहीं है।
नहीं, बस करो बाबा, भगवान के लिए बस करो। मेरे भैया को बुला दो, मेरे भैया को बुला दो। वो उनकी अमानत उन तक पहुंचा देंगे।
अबे घन चक्कर, वो बीच की जगह क्यों छोड़ दिए? खर्च हमारा हो रहा है और पसीना तुम्हें आ रहा।
अभी लगा देता हूँ। मुनीम जी, लड़की वालों का बंगला तैयार हो गया?
मालकिन, मालकिन बंगला तैयार हो गया, पंडाल बन गया, लड़की वालों को लेने के लिए गाड़ियां स्टेशन भेज दी गई।
और हाँ, सेहरा लाने के लिए किसी को दिल्ली भिजवा दीजिए।
मालकिन वो तो मैंने पहले ही भिजवा दिया है। जगदम्बे जगदम्बे।
अच्छा भाई साहब, हमें आज्ञा।
डॉक्टर साहब, आप हमरे घर की रौनक लिए जा रहे हैं, मगर हम आपसे कही थे हम कबहू नहीं रो, कबहू नहीं रो। हमारी बिटिया खुशी खुशी विदा हो जाए, अपन राजपाट संभाले, हम कबहू थे।
अच्छा बहन। बिटिया, 40 दिन पूरे भये पर मुन्ने के अखिर में सुरमा जरूर डालियो। और बिटिया ख्याल रखो, रात को 2 बजे का आंख खुल जात है।
चिंता न करो बहन, 24 घंटे हम सब इसकी नौकरी में लग जाएंगे। दो घरों का Chirag है।
दुई घर का नाही बहनी, दुई घर का नाही, 3 घर का Chirag है। हम लल्ला के पहली बार गोद खिलावा है।
डॉक्टर साहब, हमारी एक छोटी सी विनती है, बिटिया को बहू कहूँ हमारे कुटिया में आ जाए कर।
बाबा, क्यों ना आऊंगी, जरूर आऊंगी। मैं इस घर को और तुम लोगों को कैसे भूल सकती हूँ। आशा, सीढ़ियां हैं।
नई बहू घर में आ रही है, अब इतनी दया और करना, इस घर का Chirag रोशन हो जाए, मेरे अजय के घर बच्चा हो जाए, फिर और कुछ नहीं मांगूंगी भगवान, कुछ नहीं मांगूंगी भगवान। दया दया।
वाह बाबा, ये भगवान भी खूब है, कितनी जल्दी सुनता है पैसे वालों की। चाहे ये पैसे वाले उसका नाम लेकर किसी गरीब के गले पर छुरी क्यों ना फेरते।
तुम ये क्या कह रहे हो?
अभी अभी भगवान से घर का Chirag मांग रही थी ना आप, उसने आपकी सुन ली है। अगर वो ऐसे ही सुनता है तुम्हारी तो उससे इतना और मांग लो कि इस गरीब की अभी मौत हो जाए, ताकि मैं अपनी आंखों के सामने अपनी बहन का संसार उजड़ते हुए ना देख सकूं।
भैया। आशा, बहू, तुम जिंदा हो?
प्रणाम माँ जी।
लो लो अपने घर का Chirag और हमें धक्के मारकर यहां से बाहर निकाल दो।
मेरे घर का Chirag, मेरे घर का Chirag, मेरा बच्चा, मेरे अजय का बच्चा। बहू,
माफ कर दीजिए माँ जी, मैं आपको दिया हुआ वचन तोड़कर यहाँ चली आई। मैं आना तो नहीं चाहती थी।
इन बातों के लिए, इन बातों के लिए सारी जिंदगी पड़ी है बहू। इस वक्त तो शादी को रोकना होगा, बारात को रोकना होगा। अजय, ये शादी नहीं, पाप है, अनर्थ है। रोको अजय को, रोको।
मंगलम पुंडरीकाक्षौ मंगलाय तनो हरि।
शरणे त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते नारायणी।
रोको रोको रोको, ये शादी नहीं हो सकती, ये अनर्थ है, ये अनर्थ है। हे भगवान, इस पाप का फल मैं कौन से जन्म में भुगतूंगी? अजय,
कोई पाप नहीं हुआ माँ, कोई अनर्थ नहीं हुआ।
अजय, अजय तुम?
हाँ माँ, मैंने तुम्हें वचन दिया था संध्या की शादी जरूर होगी, वो मैंने पूरा कर दिया।
लो बेटा, अपने प्यार की निशानी को गले से लगा लो।
माँ, ये तुम क्या कह रही हो?
हाँ बेटा, ये तुम्हारा बच्चा है, हमारे खानदान का Chirag.
मेरा बच्चा? तो फिर आशा?
जिंदा है।
आशा जिंदा है? कहाँ है डॉक्टर साहब?
राधा कहाँ होगी? अपने शाम के मंदिर में, घर पे तुम्हारा इंतजार कर रही है।
मेरे घर मैं जा रही हूँ, अब मेरी यहाँ कोई जगह नहीं, मुझे वापस न बुलाना। तुम्हारी चौखट ने मुझे दुल्हन बनकर आते देखा, तुम्हारी चार दीवारी में मेरे प्यार के सपने सच हुए, मगर मैं ऐसी पापन हूँ कि अपने आप को तुम्हारे काबिल न बना सकी। मुझे माफ कर देना। तुम्हें तुम्हारे देवताओं का वास्ता, घर वालों की रक्षा करना, नई आने वाली बहू को उसी तरह अपने सीने में छुपा लेना जिस तरह से गरीब को छुपाया था। उसके वो तमाम सपने सच कर देना जिन्हें लेकर वो तुम्हारी शरण में आ रही है।